हाय, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे, स्वस्थ होंगे। ये है TAURUS साइन के लिए रीडिंग जो MIDAUGUST है, 15 से 30 अगस्त तक। अम, जो TAURUS साइन है उनके लिए ये रीडिंग है। अम, तो अगर आपका sun sign, moon sign, rising sign plus आपका नॉर्थ नोड अगर TAURUS साइन में है तो ये जो रीडिंग है वो आप लोगों के लिए है, ठीक है। तो शुरू करते हैं शफल करना। यह है एवरीडे टैरो, मेरा favourite deck, Taurus. Taurus, one more time, thank you. Okay, okay, thank you so much. Bottom of the deck, Nine of Wands. Hmm, झगड़ालू। <laughs> झगड़ा हो गया है क्या किसी के साथ? देखते हैं आपके cards. Page of Cups, hmm, the Hierophant, Four of Cups, Five of Swords. Hmm, तो रिलेशनशिप में हैं आप लोग। मुझे यहाँ पर रिलेशनशिप नज़र आ रहा है इस शख्स के साथ। मोस्ट ऑफ द जो भी आप, अम, TAURUS राशि के जो लोग देख रहे हैं ना, मुझे लगता है ज़्यादातर आप में से लोग इस शख्स के साथ मैरिड हैं या आपकी सगाई हो चुकी है या रोका हो चुका है। जैसे मुझे मैरिज नज़र आ रही है हायरोफेंट, हायरोफेंट की वजह से। लेकिन मुझे ये नज़र आ रहा है कि अभी आपकी इस शख्स के साथ बातचीत है ना वो बंद है, झगड़ा हो गया है जैसे आपका। लेकिन अभी की दिक्कत क्या है, आप मिस बहुत कर रहे हैं इस शख्स को, लेकिन आप चाहते हैं कि ये शख्स ना पहले, पहले आपको सॉरी बोले, लेकिन वो शख्स चाहता है कि पहले आप उसको सॉरी बोलें। ये बड़ी बचकानी सी, अ, एनर्जी है ये। और मेरे ख्याल से आपके जो बड़े बुज़ुर्ग हैं आपके घर में, जो आपके बड़े हैं, वो आप दोनों में सलाह करवा, करवाने की ना कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप दोनों में, अम, मुझे लग रहा है आप दोनों की ईगो बहुत बड़ी है, दोनों की। <laughs> और इसकी वजह से आप चाहते हैं कि पहले ये शख्स आपको सॉरी बोले और वो शख्स चाहता है कि नहीं पहले आप सॉरी बोलें। लेकिन प्यार बहुत है आप दोनों में। पेज ऑफ कप्स है तो ये प्यार के बारे में इशारा करता है, राइट? कप्स हैं तो लव, केयर, उसकी, उसके बारे में ये इशारा करता है। प्यार है आप लोगों में, लेकिन आपकी दिक्कत यह है कि आपने ना अपनी ईगो को थोड़ा ज़्यादा बड़ा कर लिया है। लेकिन ये जो भी शख्स है जिस, जिसके साथ भी आप डील कर रहे हो, ये आपका पार्टनर जो है ना, ये इसके साथ आपकी शादी होनी निश्चित है, अगर नहीं हुई है अभी तक। अगर ये हो गई है तो इस शख्स के साथ आपकी फैमिली भी डेस्टिन्ड है, अगर अभी तक आपके बच्चे नहीं हैं तो। हायरोफेंट जो कार्ड है ये काफ़ी, ये इसके, इसके काफ़ी, इसमें काफ़ी डीप मीनिंग है इस कार्ड्स के, बहुत सारे। ये हायर, हायर एजुकेशन के बारे में भी बात करता है, ये ट्रेडिशनल वेडिंग के बारे में भी बात करता है, ये गोद भराई के बारे में भी बात करता है। जैसे बहुत समय तक आप, आपके बच्चा ना हो और आप बहुत इंतज़ार में हो कि आप प्रेग्नेंट हो जाए, आपके बेबी हो जाए, तो ये उसकी ओर भी इशारा करता है कि अगर ऐसा कुछ है तो एक बच्चे की जो ब्लेसिंग है वो भी आपकी लाइफ में आ रही है। कप्स, जैसे ये यूनिवर्स का हाथ है और यूनिवर्स आपको कुछ दे रहा है, कुछ ऑफर कर रहा है, लेकिन आपकी जो एनर्जी है ना वो आप देख रहे हो कि पता नहीं ये चीज़ अच्छी है या नहीं। अगर आपके बड़े बुजुर्ग भी आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये रिश्ता जो है इसे संभालिए, इसको ख़राब मत कीजिए, तभी भी आप ना समझ नहीं पा रहे हो। लेकिन अब दिक्कत क्या है, आप मिस बहुत कर रहे हो इस शख्स को। कुछ लोगों के लिए अगर ये रिलेशनशिप भी है ना, तो मुझे लग रहा है कि आपकी जैसे अनबन अनबन छोटी मोटी अनबन लगातार होती रहती है आपकी रिलेशनशिप में, और उसकी वजह से वो छोटी छोटी जो अनबन है ना वो बड़ी बड़ी अनबन में बदल रही है, बड़े बड़े तनाव पैदा कर रही है। ये छोटी छोटी चीज़ें ही बड़ी दरारें पैदा करती हैं, टू बी ऑनेस्ट, राइट? लेकिन आपको एक अवसर दे रहा है यूनिवर्स, ये जो, जो बिखरी हुई चीज़ें हैं इन्हें समेटने का। अब ये आपके ऊपर है कि आपको इस ऑफर को, इस समझ को यूज़ करना है, इस GUIDNCE को कि नहीं करना है। लेकिन हायरोफेंट है तो ये डेस्टिन्ड है, डिवाइंड है, डिवाइन GUIDNCE है आपके लिए। कीज़ भी हैं हमारे पास। अगर आपको कोई सोल्यूशन चाहिए, जो कोई ऐसी चीज़ है जिसमें आप स्टक हों और आपको लगे कि आपकी जो लाइफ है वो फिनिश है, नहीं, ऐसा नहीं है। कीज़ हैं आपके पास, आपकी आंखों के सामने ही है एक्चुअली ये सोल्यूशन, लेकिन आप उसे समझ नहीं पा रहे हो। वो इसलिए क्योंकि जो आपकी इनर सेल्फ है वो इतनी स्कैटर्ड हो चुकी है, आपके जो थॉट्स, थॉट्स हैं वो इतने स्कैटर्ड हो चुके हैं कि आप अच्छे से सोच समझ नहीं पा रहे हो। नॉलेज भी है, GUIDNCE भी है, सब कुछ है, लेकिन आप उसे यूज़ नहीं कर, आपको समझ नहीं आ रहा इसे मैं क्या करूं। और उसकी सबसे बड़ी जो दिक्कत मुझे बार बार शब्द जो मुझे सुन रहा है वो है आपकी ईगो। आपने अपनी ईगो को इतना बड़ा कर लिया है कि आप ना तो माफ़ कर पा रहे हैं, ना खुद को, ना दूसरों को, और आप अपने मन में ना ग्रजेस रख रहे हैं। ग्रजेस अच्छी बात नहीं है गाइस, ये, ये ना तो आपकी सेहत के लिए अच्छी है, ना दूसरों की सेहत के लिए अच्छी है, मानसिक तनाव भी पैदा करती हैं। माफ़ कर दीजिए, कोई गलती हो गई है तो उसे माफ़ कर दीजिए। प्यार तो है ही ना, ये शख्स भी आपको बहुत प्यार करता है। हो सकता है आपने कुछ ऐसी बात कह दी हो, ये मुझे आपकी एनर्जी लग रही है, आपने कुछ ऐसी बात कह दी हो इस शख्स को कि ये शख्स काफ़ी हर्ट हो गया है और ये सिर्फ सॉरी चाहता है आपसे। ये चाहता है कि सिर्फ आप इसे सॉरी कह दें और ये चीज़ों को ठीक करने के लिए रेडी है, लेकिन आप सॉरी भी नहीं बोल रहे हो। ये आपके पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है, लेकिन आप तो, आप दोनों के पास मौका है अपने इस रिलेशनशिप को बचाने का। अगर आप स्टडी के बारे में, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए भी ये मैसेज मैं देना चाहूँगी कि अगर आप पास्ट में आपने कुछ निराशा का सामना किया हो, आपका रिज़ल्ट इतना अच्छा ना आया हो, आपके पास दोबारा मौका है चीज़ों को ठीक करने का, अपने रिज़ल्ट को बेहतर बनाने का। निराश मत होइए, अपनी GUIDNCE को यूज़ कीजिए और चीज़ें ठीक होंगी आपके लिए। हालांकि यहाँ पर हमारे पास पेज है, क्वीन नहीं है, यहाँ पर पेज ऑफ कप्स है, तो सफ़र है आपका। मैं, मैं मैं शुगर कोट नहीं करूँगी, चीज़ें होने में वक्त लगेगा, लेकिन पॉसिबिलिटी है, चीज़ों को ठीक कर सकते हैं आप। शुरुआत कहाँ से होगी? एक सिंपल सॉरी से, एक सिंपल सॉरी से इस, इस, इस सफ़र की जो है शुरुआत हो सकती है। अभी आपके ऊपर है कि आपको ये करना है या नहीं करना है। किसी वाटर साइन के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं आप, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो और हायरोफेंट। ये TAURUS का ही कार्ड है। एक्चुअली मैं TAURUS की ही रीडिंग कर रही हूँ, तो आप ही की तरह कोई TAURUS भी हो सकता है, एयर साइन भी हो सकता है, लीब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। देखिए ये शख्स प्यार बहुत करता है, मैं दोबारा ये बात कहूँगी, आपको ये बात समझनी होगी, ये शख्स आपको प्यार करता है, सिर्फ ये हर्ट है। ये आप भी हो सकते हैं या आपका पार्टनर भी हो सकता है, लेकिन आपको एक सफ़र तय करना होगा दोनों को साथ में, दोनों को हील करना होगा। जो भी आपने एक दूसरे को आ, कुछ आर्गूमेंट्स किए हैं, उनको, उनके, उनको, उनके बारे में बात कीजिए और ख़ुद से पूछिए कि मैंने ये बात क्यों कही इस शख्स को, सिर्फ उसे हर्ट करने के लिए या फिर मैं सच में इस बात को मानती हूँ या मानता हूँ। तो खुद से ये सवाल पूछिए और आपको खुद आंसर मिलेंगे। विजडम के बारे में बात करता है ये हायरोफेंट जो कार्ड है कि नॉलेज है, नॉलेज को यूज़ कभी-कभी हम करना भूल जाते हैं क्योंकि हमारी ईगो बीच में आ जाती है। रिलेशनशिप है, अच्छा यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स भी हैं, फोर ऑफ कप्स तो चौथा कप जो है वो भगवान दे रहे हैं आपको, लेकिन थ्री ऑफ कप्स ऑलरेडी है। थ्री ऑफ कप्स क्या है? बहुत सारे लोग इसे थर्ड पार्टी के तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन मैं ऐसे शब्द यूज़ करना पसंद नहीं करती।
थ्री ऑफ कप्स जो है ये है सेलिब्रेशन के बारे में। जब सब आनंद में हों, खुश हों, घर में खुशियाँ हों, बच्चे खेल खिला रहे हों, खेल रहे हों आंगन में, बड़े बुजुर्ग बैठे हों, घर में अच्छी अच्छी इनकम हो रही है, अच्छा खाना बन रहा है, अच्छी चीज़ें हैं घर में, celebration, you know, celebration. Three of cups ऐसी एनर्जी है जब लोग सोशल होते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, रिश्ते अच्छे चल रहे हों, वैसी एनर्जी है थ्री ऑफ कप्स की मेरे लिए। तो चीज़ें हैं अच्छी आपके लिए, सिर्फ आपने ना थोड़ा सा अपनी ईगो को बड़ा कर लिया है, अपनी ईगो को थोड़ा कम कीजिए। सॉरी कहिए अगर कोई गलती हो गई है तो सॉरी कहिए। अगर आप हर्ट हैं तो दूसरे दूसरे शख्स को कहिए कि देखिए मैं रिश्ता नहीं ख़त्म करना चाहता, मैं सिर्फ चाहता हूँ कि आप मुझे सॉरी कहें क्योंकि आप गलत थे, दैट्स इट। सॉरी बोलना, थैंक यू बोलना बहुत अच्छी आदत है गाइस, इसे अपने अपने व्यवहार में धारण करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। इसके अलावा मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि अगर आपकी इन्वायरमेंट में कोई गॉसिप हो रही है, मुझे, मैं शुगर कोट नहीं करूँगी अगेन, मुझे लग रहा है कि आपके परिवार में नहीं, आपके खुद के परिवार में नहीं, लेकिन जो आपके जैसे वो कहते हैं ना कज़न्स एंड जैसे ऐसे आगे आगे का जो आपका परिवार है, हो सकता है उनमें से कोई एक ऐसा शख्स हो जो आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना गलत फहमी क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हो। टू बी ऑनेस्ट ये आपका मित्र भी हो सकता है, कोई कोई आम, कोई आपका खास दोस्त जिस पर आपको काफ़ी विश्वास हो, लेकिन ये शख्स दरअसल आपका नुकसान करना करना चाहता है और ये आप दोनों में गलत फहमियाँ क्रिएट करना चाहता है। अब आपको अब, अब आपको देखना है कि ये शख्स कौन है, कौन है। एयर साइन हो सकता है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी, और ये शख्स की खुद की कुछ ऐसी इंटेंशन है कि ये आपको हर्ट करके खुद खुशी हासिल करना चाहता है। मैं क्लियरली नहीं बता सकती क्योंकि ये GENERAL READING है, लेकिन ये शख्स जो भी है ना, ये शख्स आपको आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है और इसी वजह से आप दोनों के बीच में गलत फहमियाँ क्रिएट कर रहा है, या बाकी के जो मेंबर्स हैं आपके परिवार के, उनको आपके खिलाफ भड़काने की कोशिश करेगा। लेकिन आपको क्या करना है, इस शख्स से दूरियां बना लेनी है, दैट्स इट। अपने मन को मैला नहीं करना, अपने मन में मैल नहीं रखनी, बस इस शख्स को शख्स से दूरियां बना लेनी है और जो सोल्यूशन आपके सामने अवेलेबल है ना उसे यूटिलाइज करके अपने रिश्ते को रिवाइव करना है दोबारा, उसे उसे दोबारा जीवन में लेकर आना है, उसे सुधारना है, ठीक है। आपके जो एफर्मेशंस हैं वो भी देख लेते हैं। Affirmations for Taurus. Thank you, thank you so much, thank you one more time, thank you so much.
I am happy. आप इस शख्स के साथ, जैसे मैंने पहले कहा कि आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश हैं, प्यार भी बहुत है, लेकिन बस ईगो आ जाती है बीच में, तो ईगो को ख़त्म कीजिए गाइस। I am vibrant. हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ये अपने पार्टनर से ये शिकायत होगी कि, कि वो आपको आ, इतना समय नहीं देते, या आपके साथ बाहर घूमने नहीं जाते, या आपको इतनी केयर नहीं कर पा रहे, या आपकी बातों को सुनते नहीं हैं। आपके, आपको हो सकता है इन सब चीज़ों की शिकायत हो, और वो इसकी वजह से क्योंकि आपके रिश्ते में हो सकता है थोड़ी सी बोरियत आ गई हो, थोड़ा सा, थोड़ा सा बोरिंग हो गया हो आपका रिश्ता। तो अब आप, आप देखिए कि उसको दोबारा अच्छी एनर्जी देने के लिए आप क्या कर सकते हैं। आपके पार्टनर को क्या पसंद है कि वो चीज़ें कीजिए, वो ऑलरेडी खुश हो जाएंगे। और आपको क्या पसंद है, अगर आप वो चाहते हैं तो अपने पार्टनर को बताइए कि हाँ मुझे ये चाहिए, आप ये कीजिए और मैं तब ठीक हो जाएगा। Communication is the key guys. Communication से कुछ भी ठीक कर सकते हैं हम। आर्गूमेंट से कुछ भी ठीक नहीं होता। आर्गूमेंट से क्या होगा, नफ़रत बढ़ेगी, नफ़रत से क्या होगा, दरारें आएंगी। अगर आपको पता है कि आप इस शख्स से मोहब्बत करते हैं, इस शख्स से प्यार करते हैं और आप रिश्ता चाहते हैं बचाना, तब आपको बात करनी पड़ेगी। बात करने से सभी सोल्यूशन निकल जाएंगे, ठीक है। अभी देखते हैं आपका next. I am cheerful again, happy energy. ये जो भी चीज़ें हैं ना थ्री ऑफ कप्स की हैप्पी एनर्जी, इसको यूटिलाइज कीजिए। जो बुरी चीज़ें हो रही हैं उन पर फोकस मत कीजिए, क्योंकि वो, वो कम चीज़ें हैं, बड़ी अच्छी चीज़ें ज़्यादा हैं आपकी लाइफ में। सिर्फ आपको उसको फोकस देने की ज़रूरत है। I am calm, yes, arguments नहीं करना, आराम से प्यार से बात करनी है ताकि कोई सोल्यूशन निकाल सकें। आर्गूमेंट करना तभी ठीक होगा अगर आप ये रिलेशनशिप ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप इस रिलेशनशिप को बचाना चाहते हैं तो आपको काम रखना होगा खुद को, खुद को धैर्य से, धैर्य में रखकर बात, अपनी बातों को सामने रखना होगा, दूसरों की बातों को सुनना होगा। बातें कहनी बहुत आसान है गाइस, बहुत इजी है बातें कहनी। मेरे ख्याल से सुनना, दूसरों की बातों को सुनना, सब्र के साथ समझना, वो बहुत मुश्किल है। ये कला बहुत कम लोगों में होती है कि दूसरों को जो सुन सके। दिक्कत ही यही है कि हम जब किसी से बात करने की कोशिश करते हैं तो वो अपनी ही राम कहानी लेकर बैठ जाता है और हम सोचते हैं कि हाँ ये शख्स नहीं समझेगा मुझे। इसीलिए सुनने की क्षमता को बढ़ाइए अपने अंदर। सुनिए कि दूसरा शख्स क्या कहना चाह रहा है, उसके क्या विचार हैं, वो हर्ट है तो क्यों है, गलत फहमियाँ है तो क्यों है, ठीक है। ये बहुत अच्छी एनर्जी है ये इन इन पीले जो ये कार्ड्स हैं, एफर्मेशंस कार्ड, इसे आप यूटिलाइज कीजिए, इस इन एफर्मेशंस को यूज़ कीजिए।
और आप अच्छी ऊर्जा को दोबारा अपनी रिलेशनशिप में लेकर आ सकते हैं। ठीक है, तो ये है TAURUS राशि के लोगों के लिए MIDAUGUST की रीडिंग। मैं आपसे मिलूंगी दोबारा नेक्स्ट रीडिंग में बहुत जल्द। अम, तब तक के लिए अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे। मैं वीकली रीडिंग्स भी शुरू करने वाली हूँ, तो, अ, मुझे बहुत खुशी होगी आपको दोबारा देखकर अपने चैनल पर। अ, कमेंट भी कर दीजिएगा, देखते हैं कितने लोगों, कितने लोगों के साथ ये रीडिंग जो है रेजोनेट होती है। और, अ, इसी नोट के साथ मैं अभी अलवि-, अलविदा लेती हूँ और जल्दी मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।